हेलो दोस्तों कैसे हो सब ठीक हो ना वेलकम है आप सबका एक और नए ब्लॉग में आज है साटड़े और मैं जा रहा हूँ बाइक के काम से मुझ़े बाइक में नंबर प्लेट लगवाना है पहले जो नंबर प्लेट लगा हुआ था मेरे बाइक में वो तूट चुका है इस साथ मेरा फ्रेंड भी जा रहा है जो अभी बाइक ड्राइब कर रहा है मुझ़े एमाइटी कॉलेज के पाथ जाना है एमाइटी हम लोग राम दयालू भगवानपूर होते हुए जाएंगे रास्ते में आपको मुझ़ सुरत व्यू सब दिखाते जाओंगा मैं तो बने र के का यूट्यूब चैनल ट्रेवलिं राइडर वा दोस्तों क्या व्यू है रोड का मुझ़फरपूर की खूपसूरती का क्या कहना दोस्तों बिहार में पतना के बाद बड़े शहर में मुझ़फरपूर का ही नाम आता है मुजफर कुर में आपको सब कुछ मिलेगा पतना की तरह उची उची बिल्डिंग बड़े बड़े शॉपिंग मॉल से लेकर 5 स्टार होटल और रेस्टोरंट्स तक कच्ची पक्की पहुंच शुका हूँ में और जाम लगा हुआ है यहां मुझे लगता है कि लंबा जाम है बाइक पे सफर करने का एक सबसे बड़ा प्रॉफिक यह है कि आप जाम में भी आप बाइक को बीच से या साइट से निकाल सकते हो जिससे आप जाम में फसने से बच जाते हो और टाइम पे अपनी मंजिल पे पहुंच जाते हो चलो हम लोग भी निकलते है बीच से अभी हम लोग राम दयालू की तरफ बढ़ते हुए यही थोड़ा आगे राम दयालू रेलवे स्टेशन है दोस्तों अगर वीडियो जरा भी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों में शेर कीजिए साथ ही चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हाँ बेल आइकन क्लिक कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करू तो सबसे पहले आपको मिले दोस्तों मैं पिछली वीडियो में अपने बारे में सब कुछ बता चुका हूँ आप चाहो तो जाकर देख सकते हो नीचे उस वीडियो का लिंक दे दिया हूँ मैं आप सब के मन में क्वेस्चन होगा कि मैं अपनी आवाज में कुछ क्यूं नहीं बोल रहा हूँ इस क्वेस्चन का आंसर इस वीडियो में दे दिया है आप लोग एक बार जाकर देख लो ये है राम दयालू एनेच 28 का ब्रिच इस ब्रिच के नीचे से वैशाली सुपरफास्ट एक्स्प्रेस गुजर रही है इस ब्रिच के नीचे से मुजफर पूर हाजी पूर रोट गुजरती है ये रोट काफी सुन्दर बना हुआ है किसी दिन हम लोग इस रोट से पतना चलेगे यहां से मोतिहारी 86 किलोमेटर पतना है 71 किलोमेटर और मुजफर पूर बस स्टैंड यहां से 6 किलोमेटर है पतना के लिए आपको राइट टन होना होगा तो हाजी पूर होते हुए आप पतना पहुंच जाओगे यही टन है हाजी पूर और पतना के लिए यह है दी एवी पबलिक स्कूल जो की अभी बंद पड़ा हुआ है मुजफर पूर की टॉप स्कूलों में से एक है यह स्कूल झाल प्रणी पूर की अभी पूर की तो है हम लोग पहुंच चुके हैं गोबर सही चौक दोस्तों वीडियो पसंद आए तो आप सब वीडियो को लाइक करो साथ ही चैनल सब्सक्राइब करो और कॉमेंट करके बताना भी मुजफर पूर आपको कैसा लगा दोस्तों मैं साथ दिसंबर को निकल रहा हूँ गोरकपूर जो की उप्तर प्रदेश में पढ़ता है गोरकपूर मेरे घर से करीब 290-300 किलोमेटर है बाइक से जाने में मुझे 5-6 घंटे लगेंगे इस राइड में मैं गोपाल गंज होकर जाओंगा गोरकपूर इस राइड की तैयारी आज से सुरू हो गई है आज नंबर प्लेट लगवा लेता हूँ तो फिर बाइक की सर्विस करवाऊंगा किसी भी राइड पे जाने से पहले बाइक को पूरी तरह से फिट करना जरूरी होता है कि बाइक बीच में धोखा ना दे साथ में बाइक की पेपर और ड्राइविंग लाइसेंस रखना जरूरी है गोरकपूर जाने में जो भी अच्छी व्यू मिलेगी उसको आप सब के बीच शेयर करने की कोशिश करूंगा मैं ये सब देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करे भाई का चैनल साथ में बेल आइकन क्लिक करना ना भूले ताकि मैं जब वीडियो डालू तो पहले आपको मिले मैं पहुंच शुका हूँ अभी भगवानपूर से थोड़ा आगे भगवानपूर ब्रिज के नीचे बहुत जाम लगा हुआ था आगे से मुझे मेहदी हसन शॉप के लिए राइट टन करना है चलो दोस्तों मिलते हैं नंबर प्लेट की शॉप पे वीडियो लंबी हो रही है इसलिए डाइरेक्ट मिलते हैं शॉप पहुंच कर कर देखे भाणूर सुप प्लेट स्वाएब एैरेक्ट मिलते हैं शॉप प्लेट से थाँ जा था जाँ यहां तेरेक्ट से शॉप पहुंच कर देखे राइड संक्र रहें विग्जर शॉप प्लेट सॉप। यह रहा वो शॉप जहां बाइक में नंबर प्लेट लगता है। पिछली बार मैं यही से लगवाया था जब बाइक लिया था। नंबर प्लेट के लिए ओनलाइन करने का खर्च 150 रुपया है। अगर आपके पास पुरानी बाइक है और आप अभी तक सरकारी नंबर प्लेट नहीं लगवाया है तो आप जल्द से जल्द लगवा ले। पुरानी बाइक के लिए नंबर प्लेट लेने के लिए आपको मुदफर्पुर में आर्टियो ऑफिस जाना होगा, वहां से करें आप लोग वीडियो को देखते हो बड चानल सब्सक्राइब नहीं करते हो इसलिए रिक्वेस्ट है आपसे बिना सब्सक्राइब किये नहीं जाएं चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में बाई दोस्तों इसलिए बड चानल सब्सक्राइब इसलिए